नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
Petrol और डीजल की गाड़ियों की कीमत पर नितिन गडकरी का बड़ा बयान, इतनी हो जाएगी कीमत। जी हां, देश में Petrol और डीजल की आसमान छूती कीमतों के बीच सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी का Petrol और डीजल की गाड़ियों की कीमत को लेकर बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा कि देश में अधिक से अधिक इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को चलाए जाने पर जोर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ऐसे में अगले दो साल के दौरान Petrol और डीजल से चलने वाले वाहनों की कीमत एक समान किए जाने के प्रयास किए जाएंगे। गडकरी ने पतंजलि की ओर से कोरोना की प्रमाणिक दवा कोरोनिल को जारी किए जाने के अवसर पर आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि Petrol और डीजल के वाहनों की कीमतों को एक समान करने को लेकर पिछले दिनों उन्होंने एक उच्च स्तरीय बैठक की थी। उन्होंने कहा कि देश में लिथियम आयन बैटरी को लेकर बड़े पैमाने पर अनुसंधान हो रहा है और वैज्ञानिकों को कुछ सुविधाएं उपलब्ध कराए जाने की जरूरत है। लिथियम आयन बैटरी को इक्यासी प्रतिशत हिस्से का उत्पादन देश में हो रहा है। उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को चलाने की प्रदूषण की समस्या कम होगी और पेट्रोलियम उत्पादों के आयात में भी कमी आएगी, जो कि पर्यावरण के लिए लाभदायक होगा। Petrol डीजल की बढ़ती हुई कीमतों को लेकर राहुल गांधी का केंद्र सरकार पर तंज, कहा वो जुमलों का शोर मचाते हैं, हम सच का आईना दिखाते हैं। जी हां, देश में कोरोना के कारण आर्थिक मसले पर नुकसान का सामना कर चुके आम आदमी को राहत मिलती नहीं दिख रही है। भारत में Petrol डीजल की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं। आलम यह है कि ग्यारहवें दिन तेल के दामों में बढ़ोतरी हुई है। तेल की बढ़ती हुई कीमतों को लेकर कांग्रेस सहित पूरा विपक्ष केंद्र सरकार पर हमलावर नजर आ रहा है। इसी बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने तेल के बढ़ते हुए दामों को लेकर केंद्र सरकार पर तंज कसा है। राहुल गांधी ने कहा कि वो जुमलों का शोर मचाते हैं, हम सच का आईना दिखाते हैं। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि वो जुमलों का शोर मचाते हैं, हम तो सच का आईना दिखाते हैं। साथ ही उन्होंने एक तस्वीर के जरिए बताया कि जून 2015 में मोदी सरकार जब पहली बार सत्ता में आई थी तो कच्चे तेल की कीमत ग्लोबल मार्केट में तिरानवे डॉलर प्रति बैरल थी। तब Petrol की कीमत इकहत्तर रुपये और डीजल सत्तावन रुपये के करीब बिक रहा था। लेकिन सात साल बाद कच्चे तेल की कीमत 30 डॉलर कम होकर तिरसठ डॉलर प्रति बैरल पर है। बावजूद इसके Petrol सेंचुरी बना रहा है। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव को लेकर गृहमंत्री अमित शाह ने युवाओं से अपील करते हुए कहा, एक बार सुभाष बाबू के जीवन को पढ़िए। जी हां, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह कोलकाता के नेशनल लाइब्रेरी में पहुंचे, जहां पर उन्होंने पश्चिम बंगाल की महान हस्तियों को श्रद्धांजलि दी। यहां पर अमित शाह ने नेशनल लाइब्रेरी में ही विप्लव बंगला प्रदर्शनी का उद्घाटन किया और साइकिल यात्रा को हरी झंडी दिखाई।
इस दौरान केंद्रीय मंत्री ने सुभाष बाबू के बारे में कहा कि देश की जनता उन्हें इतने साल के बाद भी उतने ही प्यार और सम्मान से याद करती है जितना कि वे जीवित थे और संघर्ष करते थे तब करती थी। बहुत प्रयास हुआ कि उनको भुला दिया जाए, लेकिन उनका व्यक्तित्व, काम और बलिदान कोई कितना भी प्रयास करे भारतवासियों के मन में वैसा ही रहेगा। उन्होंने कहा कि नेताजी को कैसे सही श्रद्धांजलि दी जाए, इसके लिए PM के नेतृत्व में कमेटी बनाई है जो यह तय करेगी। साथ ही उन्होंने युवाओं से कहा कि आप सभी को सुभाष बाबू के जीवन के बारे में पढ़ना चाहिए, जिससे कि आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। उन्नाव में पीड़ित लड़कियों के अंतिम संस्कार के बाद सियासी बयानबाजी हुई तेज। अखिलेश यादव ने योगी सरकार से पूछा, घटनाओं का जिम्मेदार कौन है? जी हां, उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले में संदिग्ध परिस्थितियों में मरी पाई गई दोनों लड़कियों का कड़ी सुरक्षा में अंतिम संस्कार किया गया। वैसे तीन लड़कियां बेहोशी की हालत में खेत में मरी हुई पाई गई थी। इस मामले के सामने आने के बाद से ही कांग्रेस, समाजवादी पार्टी सहित विपक्षी लगातार बीजेपी सरकार पर निशाना साध रहे हैं। इसी बीच यूपी के पूर्व सीएम और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने पूरे घटनाक्रम पर प्रतिक्रिया देते हुए सरकार से पूछा कि उन्नाव में लगातार हो रही घटनाओं का जिम्मेदार कौन है। अखिलेश यादव ने कहा कि जो पुलिस कह दे रही है सरकार वो मान ले रही है। आज दो बहनों की जान चली गई और एक बचेगी या फिर नहीं, यह बड़ा सवाल है। उन्नाव में लगातार घटनाएं हो रही हैं, आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? जब सरकार पुलिस को खुली छूट दे देगी तो यही होगा। गूगल, फेसबुक और ट्विटर ने गलत जानकारी फैलाई, अब होगी अमेरिकी संसद में सुनवाई। जी हां, फेसबुक के सीईओ मार्क जुकरबर्ग और अल्फाबेट और गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई और ट्विटर के सीईओ जैक डोर्सी को अपने अपने प्लेटफॉर्मों पर गलत सूचना के प्रसार के मामले में अगले महीने अमेरिकी संसद में एक सुनवाई का सामना करना पड़ेगा। 25 मार्च को होने वाली सुनवाई में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर गलत सूचना के संबंध में इनसे पूछताछ होगी। ऊर्जा और वाणिज्य समिति के अध्यक्ष फ्रैंक पैलोन जूनियर ने घोषणा की कि संचार और प्रौद्योगिकी उपसमिति और उपभोक्ता संरक्षण और वाणिज्य उपसमिति ऑनलाइन संयुक्त सुनवाई करेगा। पेलोन ने एक बयान में कहा कि चाहे वह कोविड 19 वैक्सीन के बारे में झूठ हो या फिर चुनावी धोखाधड़ी के गलत दावे, इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्मों ने गलत सूचना फैलने दिया, जिससे कि वास्तविक जीवन के साथ राष्ट्रीय संकट को बढ़ावा मिला। पब्लिक हेल्थ और सुरक्षा के लिए यह परेशानी का सबब बना है।